अखंड भारतवर्ष पर जजिया और जिहादी मानसिकता वाले कानून लागू करने वाले मुगल शासन को मिट्टी में दफनाकर भारत भूमि पर सुशासन का कलश चढ़ाने वाले छत्रपति Shivaji Maharaj और उनके वीर मावलों की कहानी सुनकर शरीर में ऊर्जा का प्रवाह होने लगता है। पर तारीफ के जितने हकदार शिव छत्रपति हैं, उतने ही उनके वीर मावड़े भी हैं। दोस्तों, मैं हूं आपकी आरजे अनामिका। मराठा साम्राज्य से जुड़े शूरवीरों की कहानियों से भरे हमारे channel Maratha empire the history TV में आपका स्वागत है। दोस्तों, जितनी मेहनत और बलिदान से स्वराज्य बना था, उससे भी अधिक मात्रा में मेहनत और वीरता की आवश्यकता इस साम्राज्य को चलाने में लगने वाली थी। 6 जून 1674 में जब हिंदू रीति रिवाज से श्री शिव छत्रपति का राज्याभिषेक किया गया, तब जिम्मेदारी के साथ मुश्किलें भी बढ़ी थी। सामान्य लोगों को संविधान से बांधने की जिम्मेदारी तो अष्टप्रधान ने ले ली थी। नगर और गांव की रक्षा करने की जिम्मेदारी वतनदारों के पास थी, पर साम्राज्य को सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी खुद राजा शिव छत्रपति और सरनोबत उर्फ सरसेनापति ने ली थी। इसीलिए राजा के बाद सरसेनापति का पद बड़ा होता था। यूं तो शिव छत्रपति के सभी सरसेनापति अपने अपने हिसाब से महान थे, पर आज हम आपको रूबरू करवाएंगे मराठा साम्राज्य के चौथे और राज्य अभिषेक के बाद बने पहले sarsenapati hambirrao mohite के वीर गाथा से। hambirrao mohite का जन्म 1 मई 1630 में सातारा नज़दीक तड़बीड नामक गांव में हुआ था। वैसे तो उनके खानदान पर हम अलग वीडियो बनाएंगे, पर कम शब्दों में कहूँ तो ये बात स्पष्ट है कि मोहिते परिवार भोसले परिवार इतना गौरवशाली और नामी था। क्या आपको पता है कि आज के पुणे शहर को किसने बसाया था? वैसे तो पुणे शहर का संदर्भ हजारों साल पहले का है, पर आधुनिक पुणे का निर्माण श्री शाहजी राजे ने किया था। एक जलती हुई भूमि को उन्होंने पानी के सिंचन से भर दिया। उस जमाने में पुणे बड़े नगरों में शुमार था और पुणे के जागीरदार खुद शाहजी राजे थे। इस वजह से पड़ोसी जागीरदार उनके साथ पारिवारिक संबंध बनाने के लिए हमेशा उत्साहित रहते थे। श्री शाहजी राजे के अलावा और एक शख्स बहुत शक्तिशाली हुआ करते थे, जिनका नाम था Sambhaji Mohite. Sambhaji Mohite के पूर्वज भी परमवीर थे। Sambhaji Mohite के दादाजी रेतोजी की बहादुरी देख तत्कालीन निजाम ने उन्हें बाजी इस खिताब से नवाजा था। इस वजह से मोहिते के पहले बाजी लगाया जाता है, जैसे संभाजी बाजी मोहिते या फिर हंबीरराव बाजी मोहिते। खैर, आगे की कहानी बताती हूँ। ये जो संभाजी मोहिते थे वो राजे शाहजी के करीबी दोस्त और सेनानी थे। उन्होंने मिलकर बहुत सारी मुहिमों को चलाया था। 1660 के साल में संभाजी मोहिते ने अपनी पहली पुत्री सोयराबाई की शादी शिव छत्रपति से करवाई। इस रिश्ते के साथ सोयराबाई के बड़े भाई hambirrao mohite शिव छत्रपति के न केवल रिश्तेदार बने बल्कि स्वराज्य के सेनानी भी बन गए। मोहिते और भोसले ये पहली बार समधी नहीं बने थे। असल में शाहजी राजे की दूसरी बीवी तुकाबाई भी मोहिते परिवार से थी। इतिहासकार कहते हैं कि तुकाबाई Hambirrao के पिताजी संभाजी मोहिते की बहन थी और संभाजी मोहिते की दो बेटियां थी, सोयराबाई और अनुबाई। सोयराबाई का विवाह शिव छत्रपति से हुआ और अनुबाई का विवाह शिव छत्रपति के सौतेले भाई एकोजी राजे भोसले से हुआ था। असल में hambirrao mohite का नाम हंसाजी मोहिते था। उनका नाम कैसे बदला गया उसके पीछे एक दुखद कहानी है। ये कहानी उस वक्त की है जब शिव छत्रपति का राज्य अभिषेक हो रहा था। उस दौरान शूरवीर प्रतापराव गुज्जर मराठा साम्राज्य के तीसरे सरसेनापति थे। नेसली प्रांत में बहरोल खान से युद्ध करने के लिए ये मर्द मराठा अकेला चल पड़ा। पीछे से उनके छह साथी भी चल पड़े। अपने अपने घोड़े पर सवार ये सात मराठा शूरवीर पंद्रह हजार मुगल फौज का सामना करने के लिए निकले थे। महाराष्ट्र में एक बात हमेशा कही जाती है, वेड़ात मराठे वीर दौड़ले सात। ये बात उसी साहस को दर्शाती है। पर साहसी निर्णय के आगे किस्मत का खेल चल गया और ये सात वीर मराठे मारे गए। जब छत्रपति Shivaji Maharaj को ये बात पता चली कि उनके सर सेनापति ने भावुक होकर खुद को मौत के कुएं में डाल दिया, तब उन्होंने हंसाजी मोहिते को इस युद्ध को नियंत्रित करने भेजा। प्रतापराव गुज्जर के देहांत के तुरंत बाद बहरोल खान के पंद्रह हजार सेना से बारह सौ वीर मराठों ने युद्ध शुरू रखा। इस बीच बहरोल खान का पलड़ा भारी था। वो इस युद्ध को जीत ही रहा था, तब hambirrao mohite के साथ आनंदराव भोसले वहां आए और बहरोल खान को मार गिराया। कोल्हापुर नजदीक नेसरी के इस युद्ध में विजयश्री मराठों को जरूर मिली, पर उनका सरसेनापति का साथ छूट चुका था। राज्याभिषेक के दौरान हुए इस युद्ध में साहसी पराक्रम दिखाने के लिए श्री शिव छत्रपति ने हंसाजी मोहिते को Hambirrao नाम दिया था और साथ ही उन्हें मराठा साम्राज्य का चौथा सरनोबत भी बनाया।
आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि Hambirrao का अर्थ क्या होता है। असल में हंबीर का मतलब वीर पुरुष है। वीर पुरुष जिसमें बहुत साहस हो उसे हंबीर कहा जाता है। Hambirrao Mohite मराठा साम्राज्य के वो शख्स थे जिनके कार्यकाल के समय मराठा साम्राज्य आबाद रहा था। उनकी पहचान सरनोबत से नहीं थी, बल्कि उनकी पहचान एक निष्ठावान इंसान के रूप में थी। स्वामी भक्ति का प्रकट उदाहरण थे Hambirrao. Mohite परिवार की स्वामी भक्ति उनके रगों में ही थी, क्योंकि जब Hambirrao के पूर्वज से उनकी जागीर छीन ली गई तब शाहजी राजे ने उनकी मदद की थी और उन्हें तड़बीट प्रांत का स्थायी जागीरदार बनवाया। इस वजह से मोहिते परिवार के लोग भोसले परिवार के हमेशा से विश्वासु रहे थे। खुले तौर पर Hambirrao Mohite का नाम 1674 में राज्य अभिषेक के दौरान आया था, पर बहुत ही कम लोग जानते हैं कि अफजल खान से युद्ध करते वक्त श्री शिव छत्रपति ने Hambirrao की मदद भी ली थी। उस दौरान वो मराठा साम्राज्य के सरदार थे। राज्य अभिषेक के बाद मराठा साम्राज्य की पहली मुहिम दक्षिण विजय थी। इस मुहिम को खुद छत्रपति Shivaji Maharaj ने अपने कंधों पर लिया था। तीस हजार का अश्वदल और चालीस हजार की पैदल सेना लेकर मराठा वीरों की फौज दक्षिण प्रांत को जीतने निकली थी। येसाजी कंक समेत खुद Hambirrao Mohite जैसे शूरवीर इस मुहिम पर थे और यहाँ अन्य शूरवीर जैसे sarsenapati hambirrao mohite ने बड़ी तेजी के साथ एक के बाद एक प्रांत मराठा साम्राज्य से जोड़ लिया, जिसमें कोप्पल और खानदेश का स्वराज्य से जुड़ना बड़ी बात थी। मुगल सरदार दिलेर खान और बहादुर खान को Hambirrao Mohite ने अपने जीते जी कभी स्वराज्य में चैन की सांस नहीं लेने दी। असल में देखा जाए तो पता चलेगा कि दिलेर खान नामक मुगल सरदार को आप अफजल खान से तुलना कर सकते हो, पर Hambirrao Mohite का पराक्रम और शिव छत्रपति के राजनीति के कारण दिलेर खान स्वराज्य की नींव हिला नहीं पाया और इसी बीच दक्कन में ही उसकी मृत्यु भी हो गई थी। Hambirrao Mohite की वीरतापूर्वक मुहिमों में कोप्पल की मुहिम भी बड़ी प्रसिद्ध रही। ये बात 1677 की है और कर्नाटक की मुहिम को तीन साल हो चुके थे। इस बीच मराठों ने कुतुब शाही के साथ समझौता करके दक्कन में आदिल शाही और मुगलों का सफाया कर दिया था। एक दिन शिव छत्रपति को खबर मिली कि कर्नाटक के कोप्पल प्रांत में आदिल शाही के सरदार हिंदुओं पर जुल्म कर रहे हैं।
किसानों की हत्या की जा रही है। ये सुनकर उन्होंने तुरंत ही Hambirrao को कोपल भेजा। कोपल का युद्ध 18 घंटे चला। Hambirrao ने अब्दुल रहीम खान मियाँ को मार गिराया और हुसैन खान को पकड़कर शिव छत्रपति के सामने पेश किया। आपको बता दूं कि इस युद्ध में Hambirrao Mohite को धनाजी जाधव ने भी मदद की थी। वीर Hambirrao Mohite की सेना नायकी के कारण मराठा साम्राज्य कर्नाटक से गुजरते हुए सीधे आज के तमिलनाडु तक पहुंची और कोसों दूर जिंजी पर भगवा फड़फड़ाने लगा। पर जिंजी विजय के बीच भी बहुत सारी घटनाएं हुई, जिसमें श्री शिव छत्रपति और एकोजी राजे भोसले का युद्ध भी शामिल है। हुआ यूं कि अब मराठा साम्राज्य डंके की चोट पर कल्याण भिवंडी ठाणे से लेकर सीधे तमिलनाडु तक फैल गया था और आदिलशाही को दफनाकर आगे सिर्फ एकोजी राजे भोसले थे, जिन्होंने शाहजी राजे की तंजावर जागीर पर खुद का राज्य प्रस्थापित कर लिया था। असल में कायदे से एकोजी ही तंजावर के राजा थे, पर उन्होंने मराठा साम्राज्य में विलीन होने की बात को इनकार कर दिया था। इस वजह से शिव छत्रपति को तंजावर पर हमला करना पड़ा। इस युद्ध के लिए भी श्री शिव छत्रपति ने Hambirrao को खड़ा किया था और यहाँ उनके स्वामी भक्ति की परीक्षा होनी थी, क्योंकि जैसे कि मैंने पहले बताया कि Hambirrao की एक बहन Annubai का विवाह एकोजी राजे से हुआ था। मतलब अब Hambirrao को अपने बहन के पति से लड़ाई करनी थी। रिश्तेदारी को बीच में ना लाकर सिर्फ महाराज के एक हुंकार पर Hambirrao एकोजी भोसले की सेना पर कूद पड़े, पर यहाँ Hambirrao की हार हुई। इस वजह से उन्होंने पुराना तरीका गनी मिकावा आजमाया। एकोजी की सेना अपने विजय का जल्लोष मना रहे थे। उस वक्त Hambirrao Mohite ने सर्जिकल स्ट्राइक की मदद से अचानक हल्ला मचा दिया। देखते ही देखते तुरंत ही एकोजी राजे की सेना ने हार मान ली और Hambirrao ने एकोजी राजे को पकड़ लिया। रिश्तेदारी के कारण Hambirrao ने अपनेपन और प्यार के साथ एकोजी राजे के साथ व्यवहार किया और उन्हें मराठा साम्राज्य के साथ बांध लिया। औपचारिक रूप से तंजावर प्रांत स्वराज्य में शामिल तो नहीं हुआ, पर तंजावर पर हमेशा मराठों का भगवा फड़फड़ाने लगा। और यहाँ एक और बात बता दूं कि तंजावर के कारण ही शिव छत्रपति ने जिंजी और वेल्लोर को जीता था। जिंजी काबिज करने के बाद शिव छत्रपति रायगढ़ लौट आए, पर Hambirrao Mohite को कर्नाटक में रहना पड़ा, क्योंकि साम्राज्य विस्तार के बाद सुशासन की अमल बजावनी बाकी थी।
रायगढ़ पहुंचने के बाद शिव छत्रपति ने अपने बेटे राजाराम की शादी hambirrao mohite की बेटी ताराबाई से करवाई। वीर शूरवीर ताराबाई की कहानी भी लाजवाब है, जिस पर हम अलग वीडियो बनाएंगे। राजाराम की शादी मोहिते परिवार में करके शिव छत्रपति ने भी अपनी परंपरा काबिज रखी। पर sarsenapati hambirrao की कहानी यही खत्म नहीं हो रही। सोलह सौ उनासी के दौरान हुई जालना की लड़ाई शिव छत्रपति की आखिरी लड़ाई थी। दुर्भाग्य से इस युद्ध में मराठाओं की हार हुई और छत्रपति Shivaji Maharaj की जान को भी खतरा था। ऐसे में hambirrao mohite और बहिर्जी नाइक के कारण उन्हें सही सलामत रायगढ़ पहुंचाया गया। अब तक की कहानी सुनकर आपको पता चल गया होगा कि दक्षिण विजय के दौरान सरनोबत hambirrao mohite ये नाम किस हद तक मूल्यवान था। जिस प्रकार पेशवा बाजीराव ने उत्तर भारत पर भगवा फड़फड़ाया था, उसके भी कुछ साल पहले hambirrao mohite ने दक्षिण भारत में ये काम करके दिखाया था। पर मराठा साम्राज्य को सबसे भयानक दिन का सामना तब करना पड़ा जब छत्रपति Shivaji Maharaj बड़े ही कम आयु में चल बसे। इतना बड़ा साम्राज्य का पालनहर्ता गुजर गया, पर फिर भी महाराज के अष्ट प्रधानों ने न्याय के साथ स्वराज्य को चलाना शुरू रखा। पर यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि अब अगला छत्रपति कौन होगा। मंत्रिमंडल के कुछ कपटी लोग छोटे राजाराम को सिंहासन पर बिठा के खुद राज करना चाहते थे। इस वजह से इन मंत्रियों ने hambirrao mohite की तारीफ करना शुरू कर दी कि अब सरसेनापति का भांजा और दामाद मराठा साम्राज्य का दूसरा छत्रपति बनेगा। पर Hambirrao होशियार थे। उन्होंने रिश्ते को मर्यादित रखकर इस फैसले का कड़ा विरोध किया। सरसेनापति जैसा बड़ा पद उनके पास था और उन्हें स्वराज्य के आम जनता की भी फिक्र थी। उन्होंने सोचा कि छत्रपति के पद पर ऐसा इंसान होना चाहिए जो अपने पिता से भी एक कदम आगे हो, और उनके नज़र में धर्मवीर संभाजी महाराज थे। मंत्रिमंडल के गैर राजनीति का पर्दाफाश करके hambirrao mohite ने संभाजी महाराज का साथ दिया और मराठा साम्राज्य के दूसरे छत्रपति श्री संभाजी महाराज के कार्यकाल में शामिल हुए। आप सभी जानते हो कि छत्रपति संभाजी महाराज का पूरा जीवन युद्ध भूमि पर स्वराज्य की रक्षा करते हुए बीता। श्री संभाजी महाराज के हर एक मुहिम में Hambirrao ने अपनी पूरी जवाबदारी से साथ दिया।
दूसरे छत्रपति के नेतृत्व में उन्होंने गुजरात और Burhanpur की पारी खोली। Burhanpur मुगलों की राजधानी दिल्ली जैसी थी। यूं मान लीजिए कि सूरत के बाद Burhanpur उनका व्यापार केंद्र था। इस Burhanpur को जीतकर Hambirrao ने मुगलों के पैर तोड़ दिए थे। यही कारण था कि औरंगजेब को दिल्ली छोड़कर दक्कन में आना पड़ा। औरंगजेब जब दक्कन आया तब बची हुई आदिलशाही सल्तनत को खत्म करके आदिलशाही सरदार सरजा खान को मुगल सेना में मिलाकर उसे मराठों के विरुद्ध खड़ा किया। सोलह सौ सतासी के साल में वाई प्रांत में संभाजी महाराज और hambirrao mohite ने सरजा खान के सेना को हरा दिया, पर एक तोप का गोला Hambirrao के सीने पर दागा गया और वहीं मराठा साम्राज्य के चौथे सरसेनापति का देहांत हो गया। उस दौरान वो सत्तावन साल के आयु में जी रहे थे। मराठा साम्राज्य की आजीवन सेवा करने वाले इस मर्द मराठा सरसेनापति हंबीरराव बाजी मोहिते को हम सलाम करते हैं।